नमस्कार, स्वागत है आपका Rajya Sabha TV में। मैं हूँ आपके साथ अमृता चौरसिया। शुरुआत हेडलाइन से। हाल में विकास दर आठ दशमलव दो फीसदी होने के बाद नीति आयोग का बयान, विकास दर में 2017 में गिरावट के लिए नोटबंदी नहीं, पूर्व आरबीआई गवर्नर रघुराम राजन की नीतियाँ जिम्मेदार। नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार ने कहा, बैंकिंग क्षेत्र का बढ़ता एनपीए थी मंदी की बढ़ी वजह। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने एनएसजी और संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत की सदस्यता के समर्थन के लिए साइप्रस का अदा किया शुक्रिया। साइप्रस की संसद के विशेष सत्र के संबोधन में भारत में निवेश बढ़ाने की भी अपील। दोनों देशों के बीच मनी लॉन्ड्रिंग से निपटने और पर्यावरण के क्षेत्र में सहयोग के लिए समझौते। उत्तराखंड समेत कई राज्यों में अगले दो दिन तक भारी बारिश की चेतावनी। उत्तर प्रदेश में पिछले 24 घंटे में 10 लोगों की मौत। गंगा समेत कई नदियाँ उफान पर। देश भर में मानसूनी बारिश, भूस्खलन और बिजली गिरने से अब तक 1400 से ज्यादा लोगों की मौत। लोगों को सस्ती और सही दवा मुहैया कराने के लिए ई फार्मेसी का मसौदा नियम तैयार। ऑनलाइन दवा बेचने वाली कंपनियों को लेना होगा लाइसेंस। मसौदे में मरीजों की जानकारी गोपनीय रखने का प्रावधान। श्रद्धा और उल्लास के साथ देश भर में मनाया जा रहा है जन्माष्टमी का पावन पर्व। मंदिरों में दर्शन और पूजा अर्चना के लिए उमड़े भक्त। कई जगहों पर गोविंदाओं ने फोड़ी मटकी। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने दी शुभकामनाएँ। नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार ने कहा है कि नोटबंदी की वजह से अर्थव्यवस्था सुस्त नहीं हुई। उन्होंने अर्थव्यवस्था में सुस्ती के लिए एनपीए को लेकर आरबीआई के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन की नीतियों को जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने कहा कि साल 2015-16 की चौथी तिमाही में विकास दर नौ फीसदी से अधिक रही। इसके बाद नोटबंदी से पहले लगातार छह तिमाही तक अर्थव्यवस्था में सुस्ती बरकरार रही और पिछले साल अप्रैल से जून के बीच जीडीपी की विकास दर पाँच दशमलव छह फीसदी तक गिर गई थी। उन्होंने कहा कि ये एक ट्रेंड था और इस दौर में बैंकों का फंसा कर्ज करीब चार लाख करोड़ से बढ़कर साढ़े दस लाख करोड़ तक पहुँच गया। इससे बैंकों की कर्ज देने की क्षमता बहुत तेजी से कम हो गई। दरअसल शुक्रवार को जारी आंकड़ों के मुताबिक अप्रैल जून में तिमाही की तिमाही में विकास दर आठ दशमलव दो फीसदी रही।
When, when this government came into office, those, that figure was about 4 lakh crores. It rose to ten and a half lakh crore by the middle of 2017. And because, you know, because under the previous governor, Mr. Rajan, they had instituted new mechanisms to uh, identify stressed and non-performing assets, and these continuously start, continue to grow up, which is why the banking sector stopped giving credit to the industry. You know, in fact, in some cases like the medium and small scale industry, their credit actually shrank. It was a negative growth. Never had been seen such a continuous and persistent year upon year deleveraging of credit. Now, this is the cause for the slowdown of growth.
Dollar के मुकाबले रुपया आज और गिरकर सबसे निचले स्तर पर पहुँच गया। आज एक डॉलर की कीमत इकहत्तर रुपए इक्कीस पैसे रही। वैसे आज सुबह के कारोबार में रुपया तेईस पैसे मजबूत हुआ। सुबह के कारोबार में एक डॉलर की कीमत सत्तर रुपए सतहत्तर पैसे थी, लेकिन दोपहर होते होते रुपए में फिर से गिरावट शुरू हुई और शुक्रवार के मुकाबले 21 पैसे की गिरावट आई। शुक्रवार को रुपए में 26 पैसे की गिरावट आई थी और एक डॉलर की कीमत इकहत्तर रुपए हो गई थी। जानकारों का मानना है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमत बढ़ने और दूसरी मुद्राओं में गिरावट का असर भी रुपए पर पड़ रहा है। देश में पेट्रोल और डीजल के दाम सोमवार को अब तक के सबसे ऊँचे स्तर पर पहुँच गए। रुपए की कीमत में गिरावट और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल का दाम बढ़ने से ये बढ़ोतरी हुई है। सोमवार को दिल्ली में एक लीटर पेट्रोल की कीमत बढ़कर उनासी रुपए पंद्रह पैसे रही। वहीं एक लीटर डीजल के दाम इकहत्तर रुपए पंद्रह पैसे रहे। मुंबई में एक लीटर पेट्रोल की कीमत छियासी रुपए छप्पन पैसे पर पहुँच गई, तो वहीं डीजल के दाम पचहत्तर रुपए चौवन पैसे प्रति लीटर हो गए। सोमवार को पेट्रोल की कीमत में इकतीस पैसे और डीजल के दाम में उनतालीस पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी की गई। 16 अगस्त से पेट्रोल की कीमत में दो रुपए से, जबकि डीजल के दाम में दो रुपए बयालीस पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी हुई है। रिजर्व बैंक ने 10 से अधिक शाखाओं वाले वाणिज्यिक बैंकों को आंतरिक लोकपाल नियुक्त करने का निर्देश दिया है और इस नियम से क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों को छूट दी गई। आंतरिक लोकपाल का मकसद बैंकों के खिलाफ शिकायतों का तेजी से निपटारा करना है। आरबीआई ने कहा है कि आंतरिक लोकपाल उन शिकायतों को सुनेंगे जिसमें बेहतर सेवाएँ नहीं मिलने की बात कही गई है और बैंकों ने उसे शिकायत को खारिज कर दिया है। ग्राहक सीधे तौर पर आंतरिक लोकपाल से भी संपर्क कर सकते हैं। साल 2015 में आरबीआई ने बैंकों को आंतरिक लोकपाल नियुक्त करने को कहा था।
भारत और साइप्रस ने आज आपसी रिश्तों को मजबूत करने के लिए दो अहम समझौतों पर दस्तखत किए हैं। ये करार मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने और पर्यावरण के क्षेत्र में हुए। साइप्रस यात्रा के दूसरे दिन राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने आज साइप्रस के राष्ट्रपति निकोस अनास्तासियाडेस के साथ बैठक की। दोनों नेताओं के बीच आपसी संबंधों से जुड़े कई मसलों पर विस्तार से चर्चा हुई। दोनों नेताओं के बीच प्रतिनिधिमंडल स्तर की वार्ता भी हुई। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद और एनएसजी की सदस्यता के समर्थन के लिए साइप्रस का आभार व्यक्त किया। दोनों देश प्रौद्योगिकी, पर्यटन, जहाजरानी और नवीकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने पर सहमत हुए। दोनों देशों ने अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद से निपटने में सहयोग और स्वच्छ ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने पर भी सहमति व्यक्त की। इससे पहले साइप्रस के राष्ट्रपति भवन में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के सम्मान में गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने साइप्रस के हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव को भी संबोधित किया और साइप्रस के निवेशकों से भारत में निवेश करने की अपील की।
Look to Cyprus for partnership. You can come as investors and you can come as stakeholders. You can come to buy or to sell. You can come with your expertise and you can come with your brands and your skills. India is open for business and India is open for Cyprus. Do come and come quickly.
और कर्नाटक में शहरी निकाय चुनाव के नतीजे आ गए हैं। कुल 2709 सीटों में से दो हज़ार छह सौ बासठ सीटों के नतीजे आ गए। कर्नाटक चुनाव आयोग के मुताबिक कांग्रेस को सबसे ज्यादा नौ सौ बयासी सीटें मिली हैं। दूसरे नंबर पर बीजेपी है जिसे नौ सौ उनतीस सीटें मिली हैं। वहीं जेडीएस को तीन सौ पचहत्तर और अन्य को बाकी सीटें मिली हैं। कर्नाटक में कांग्रेस और जेडीएस गठबंधन सरकार चला रहे हैं, लेकिन दोनों ने अलग-अलग चुनाव लड़ा। दोनों दलों ने चुनाव के बाद गठबंधन करने का ऐलान किया है। शुक्रवार को तीन नगर निगमों, उनतीस म्युनिसिपल काउंसिल, बावन टाउन म्युनिसिपल काउंसिल और बीस टाउन पंचायत के लिए मतदान हुआ। वहीं कोडागू में बाढ़ के चलते चुनाव स्थगित कर दिया गया। दवाओं की ऑनलाइन बिक्री के नियमन के लिए सरकार ने कानूनी ढांचा तैयार करने की कवायद तेज कर दी है। इसके लिए ई फार्मेसी के लिए मसौदा नियम जारी किए गए हैं। इसमें वन पॉइंट रजिस्ट्रेशन और बिक्री की प्रक्रिया तय की गई है। मसौदे में मरीजों की जानकारी गोपनीय रखने का प्रावधान है। साथ ही बिना लाइसेंस के दवाओं की ऑनलाइन बिक्री नहीं हो सकेगी। सरकार का मानना है कि इससे लोगों को सही दवाइयां सस्ते दामों पर मिल सकेंगी।
Were Aware, Honorable Prime Minister has announced the biggest public fund of health in the
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने दवाइयों की ऑनलाइन बिक्री के लिए मसौदा नियम जारी किया है। मसौदा नियमों के मुताबिक कोई भी व्यक्ति बिना पंजीकरण कराए ई फार्मेसी पोर्टल के जरिए ऑनलाइन दवाएं नहीं बेच सकेगा।
extent of what
साथ ही इनका वितरण और भंडारण भी नहीं कर सकेगा। अगर कोई ई फार्मेसी का व्यापार करना चाहता है तो उसे सेंट्रल लाइसेंसिंग अथॉरिटी के पास रजिस्ट्रेशन के लिए आवेदन करना होगा। साथ ही रजिस्ट्रेशन के लिए पचास हजार रुपये जमा करने होंगे। रजिस्ट्रेशन तीन साल के लिए मिलेगा। ई फार्मेसी कंपनियों को सूचना प्रौद्योगिकी कानून के प्रावधानों का भी पालन करना होगा। मसौदा नियमों में ग्राहकों के हितों की रक्षा के लिए कई प्रावधान हैं। ई फार्मेसी कंपनियों को मरीजों की जानकारी गोपनीय रखनी होगी। केंद्र और राज्य सरकार के अलावा यह जानकारी किसी को नहीं दी जा सकती। दवाइयां नकदी या क्रेडिट मेमो के जरिए बेची जा सकती हैं और कंपनियों को इसे रिकॉर्ड के रूप में रखना होगा। ई फार्मेसी को तय समय में दवाओं की आपूर्ति करनी होगी। साथ ही ई पोर्टल पर चौबीसों घंटे चलने वाला कॉल सेंटर भी ऑपरेट करना होगा। ई फार्मेसी किसी भी दवा का प्रचार नहीं करेंगे। मसौदा नियमों में कई तरह की दवाएं बेचने पर पाबंदी है। इनमें साइकोट्रोपिक, नारकोटिक्स और ट्रैंक्विलाइजर्स दवाएं बेचने पर पाबंदी होगी। भारत में दवाओं की बिक्री का नियमन ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट 1940 से होता है। दवाएं सिर्फ लाइसेंस वाली दुकानों से ही बेची जा सकती हैं। इस समय अधिनियम में ई फार्मेसी शामिल नहीं है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
और इसी के साथ यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। आप देखते रहिए Rajya Sabha TV.
राष्ट्रपति भवन स्थित जयपुर स्तंभ। 145 फीट ऊंचा ये टावर ब्रिटिश वायसराय को जयपुर के तत्कालीन महाराजा सवाई माधव सिंह की भेंट। स्तंभ का ऊपरी हिस्सा कांच से बने षटकोणीय सितारे और कांस्य कमल से सुसज्जित। स्तंभ के भीतर लगी पांच टन वजनी शाफ्ट से यह कमल घूमता है छह इंच वृत्ताकार, और यह प्रक्रिया दोहराई जाती है हर तीन सेकंड बाद बार बार। लंबे समय से आपकी मांग रही है कि कला, साहित्य, संगीत, नृत्य और सिनेमा की सांस्कृतिक हलचलें आप तक हिंदी में भी पहुंचें। Rajya Sabha TV पर अब हम आपको परिचित कराएंगे संस्कृति, परंपरा और आधुनिकता के सभी कला रूपों से हर सप्ताह हिंदी में भी।
आपकी सांस्कृतिक डायरी, कला, साहित्य, सिनेमा, संगीत और नृत्य का झरोखा सबरंग जल्द आ रहा है सिर्फ Rajya Sabha TV पर।
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू ने राजनीतिक दलों से अपने सांसदों और विधायकों के लिए एक आचार संहिता बनाने का सुझाव दिया है, जिससे विधायिका के प्रभावी कामकाज में मदद मिलेगी और संसदीय संस्थाओं में लोगों का भरोसा बहाल होगा। उपराष्ट्रपति के तौर पर अपने एक साल के कार्यकाल पर पुस्तक moving on moving forward a year in office के रविवार को विमोचन के मौके पर उन्होंने राजनीतिक दलों से राष्ट्रीय महत्व के मसलों पर दलगत हितों से ऊपर उठकर एकजुट होने पर जोर दिया।
उपराष्ट्रपति के तौर पर अपने एक साल के कार्यकाल के अनुभवों को लेकर किताब के विमोचन के मौके पर एम वेंकैया नायडू ने देश में जनप्रतिनिधियों के कामकाज के तरीके पर चिंता जताई। उन्होंने इसमें सुधार के लिए पाँच सुझाव रखे। इनमें सदन के भीतर और बाहर सांसदों और विधायकों के लिए आचरण संहिता, पार्टी बदलने से पहले सदन से इस्तीफा, दल बदल कानून से जुड़े मामलों का निपटारा तीन महीने के भीतर करना शामिल है। इसके अलावा उन्होंने नेताओं के खिलाफ चुनाव से जुड़े मामले और आपराधिक मामलों के जल्द निपटारे के ऊपरी अदालतों में विशेष बेंच बनाने का सुझाव दिया। उपराष्ट्रपति ने साफ सुथरी राजनीति और राज्यों में विधान परिषद बनाने के लिए राष्ट्रीय नीति पर जोर दिया।
Political parties must evolve a consensus on the code of conduct for their members, both inside the legislature and outside of it. Otherwise, people will lose confidence after seeing what is happening at times. There has to, because after all, our system is based on political parties, Indian parliamentary democracy. It's not mere members, the parties, because we have whip and we have voting also, we have disqualification also on the basis of political parties directives. So I hope at the, at the earliest, all the parties come together. There's no meaning in this party has done. You say, no, no, they have also done it. And they say, you have done it earlier. And you say that you have done much more earlier. We have to put a end to this and then come to some conclusion in the larger interest of our system and our country.
उपराष्ट्रपति ने राजनीतिक पार्टियों से महिलाओं से जुड़े मुद्दे पर गंभीरता से विचार करने की बात कही और महिलाओं को दूसरे क्षेत्रों के साथ ही विधायिका में भी आरक्षण के जरिए सशक्त करने की जरूरत बताई।
Political parties will consider the issues dispassionately and legislate measures to empower women through reservation in all spheres of public life, including legislatures. We must move towards end- ending discrimination against women on the basis of religion and other factors.
कृषि को देश की मूल संस्कृति बताते हुए उपराष्ट्रपति ने किसानों को ज्यादा संसाधन मुहैया कराने की सलाह दी, जिससे खेती को लाभकारी बनाने के साथ मजबूत खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित हो सके। उपराष्ट्रपति ने लोगों को स्वच्छ राजनीति, पारदर्शी और जवाबदेह शासन मुहैया कराने पर जोर दिया। कृति मिश्रा, Rajya Sabha TV.
प्रसार भारती के अध्यक्ष ए सूर्यप्रकाश ने पुस्तक विमोचन कार्यक्रम के दौरान उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू की ओर से दिए गए सुझावों का स्वागत किया। उन्होंने कहा कि उपराष्ट्रपति के सुझावों पर अमल से संसद और विधानमंडलों के कामकाज में सुधार होगा।
This is the first time I have heard uh, a national leader say all states must have bicameral legislature. I think um, uh, political across political parties, there needs to be a debate on this and on the need for this. The other thing he spoke about was a code of conduct for members of parliament. You see, when Mr. Shivraj Patil was uh, Speaker of the Lok Sabha, in a presiding officers conference, I think it was in 1993, that he mooted the idea of a code of conduct, and that code of conduct was adopted by the presiding officers conference, speakers conference. Later, both houses of parliament adopted it in the sense that the ethics committees of the two houses adopted it. Question now is one of enforcement. That is why what Mr. Venkaiah Naidu has said today is very important. Um, to enforce that code of conduct, you have to have the political parties on board. So today he has appealed to all political parties to please enforce this code of conduct among your members. It must begin with parliament and in my view it must extend to our uh, representatives in all our legislative bodies, that is assemblies across the country.
Uttar Pradesh के कई जिलों में मूसलाधार बारिश से लोगों की मुश्किलें बढ़ गई हैं। भारी बारिश की वजह से राज्य के कई इलाकों में बाढ़ जैसे हालात हैं। बुंदेलखंड और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कई इलाकों में गंगा, रामगंगा, शारदा, घाघरा, बेतवा नदियाँ उफान पर हैं। पिछले दो दिनों में बारिश और बिजली गिरने से जुड़ी घटनाओं में 20 से ज्यादा लोग मारे गए हैं। बुंदेलखंड में भारी बारिश के बाद भारतीय वायुसेना ने बाढ़ में फंसे चौदह लोगों को बाहर निकाला। मौसम विभाग ने अगले 48 घंटों के दौरान भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। उधर उत्तराखंड में भी बारिश से आम जनजीवन बेहाल है। भारी बारिश के बाद कई जगहों पर हुए भूस्खलन की वजह से यातायात बाधित है। राजधानी दिल्ली और आसपास के इलाकों में तीसरे दिन भी भारी बारिश हुई। इससे कई जगह जलभराव और ट्रैफिक की समस्याएँ हुई। वहीं मौसम विभाग ने नागालैंड, मणिपुर, त्रिपुरा, बिहार, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली, पंजाब और पूर्वी राजस्थान में भारी बारिश की संभावना जताई है। इस साल मानसून के मौसम में बारिश, भूस्खलन और बिजली गिरने के कारण देश भर में 1400 से ज्यादा लोगों की मौत हुई है और 40 से ज्यादा लोग लापता हैं। गृह मंत्रालय के नेशनल इमरजेंसी रिस्पांस सेंटर के आंकड़ों के मुताबिक सबसे ज्यादा नुकसान केरल में हुआ। यहां भारी बारिश और बाढ़ के चलते 488 लोगों की जान गई। उत्तर प्रदेश में 250 से ज्यादा, पश्चिम बंगाल में 210, कर्नाटक में 170, महाराष्ट्र में एक गुजरात में बावन लोगों की मौत हुई। इसके अलावा असम में 50, उत्तराखंड में सैंतीस, ओडिशा में उनतीस और नागालैंड में 11 लोगों की मौत हुई है। और जम्मू कश्मीर के पुलवामा जिले के कई गाँव में सुरक्षा बलों का सघन तलाशी अभियान जारी है। आतंकियों के छिपे होने की खबर के बाद सुरक्षा बलों ने आज सुबह तलाशी अभियान शुरू किया। सीआरपीएफ, सेना और राज्य पुलिस मिलकर यह अभियान चला रहे हैं। इससे पहले रविवार को शोपियां जिले में सुरक्षा बलों ने तलाशी अभियान चलाया था। और संयुक्त राष्ट्र ने एक रिपोर्ट में ये कहा है कि भारत ने स्कूलों में स्वच्छता संबंधी सुविधाएँ बेहतर करने की दिशा में तेजी से प्रगति की है। साथ ही इसमें यह कहा गया है कि देश में ऐसे स्कूलों की तादाद बहुत तेजी से घटी है जहां स्वच्छता संबंधी सुविधाएं बिल्कुल नहीं हैं। संयुक्त राष्ट्र एजेंसी के एक नए संयुक्त अध्ययन drinking water sanitation and hygiene in schools 2018 global baseline report में इसका खुलासा हुआ है। इसमें यह जानकारी दी गई है कि 2000 से 2016 के बीच ऐसे स्कूलों की तादाद बहुत तेजी से घटी है जहां स्वच्छता संबंधी सुविधाएं बिल्कुल नहीं थीं और सभी स्कूलों में स्वच्छता संबंधी किसी न किसी तरह की सुविधा जरूर है, जबकि 10 साल पहले आधे से ज्यादा स्कूलों में कोई स्वच्छता सुविधा नहीं होने की रिपोर्ट थी। पाकिस्तान में कल राष्ट्रपति का चुनाव होगा, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार आरिफ अल्वी की जीत तय मानी जा रही है। बताया जा रहा है कि अभी तक विपक्षी पार्टियां अपने संयुक्त उम्मीदवार की घोषणा नहीं कर पाई हैं, जिसकी वजह से आरिफ अल्वी की जीत पक्की मानी जा रही है। पाकिस्तानी चुनाव आयोग ने चुनाव की पूरी तैयारी कर ली है। पाकिस्तान के मौजूदा राष्ट्रपति का कार्यकाल 8 सितंबर को पूरा हो रहा है। और अब बात श्री कृष्ण जन्माष्टमी के पावन पर्व की।
कृष्णा गोविंदा गोप गोपी जनवल्लभा।
देश भर में कृष्ण जन्माष्टमी का त्योहार पूरी आस्था और उल्लास के साथ मनाया जा रहा है। कृष्ण भक्तों में खासा उत्साह देखा जा रहा है। मंदिरों में भक्तों की भारी भीड़ उमड़ रही है। मंदिरों में आस्था का जनसैलाब उमड़ा है। भगवान श्री कृष्ण जन्मस्थली मथुरा में भी लोग कृष्ण भक्ति में डूबे हैं। मंदिरों में खास पूजा अर्चना की जा रही है। बाजारों में भी खास रौनक है। भक्तों की भीड़ को देखते हुए सुरक्षा के भी चाक चौबंद इंतजाम किए गए हैं।
और ये तीन तस्वीरें हैं मथुरा, दिल्ली और पुंछ की, जहाँ पूरा वातावरण भक्तिमय बना हुआ है। लोग कृष्ण भक्ति में डूबे हैं। आप देख सकते हैं मंदिरों में भक्तों की कतारें लगी हुई हैं। कृष्ण के दर्शन के लिए लोग मंदिरों की ओर रुख कर रहे हैं, उमड़े हैं, पूजा अर्चना का दौर जारी है, बाजारों में रौनक है। कुल मिला के पूरा वातावरण भक्तिमय हो रहा है। और इस मौके पर लोगों को बधाई देते हुए राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भगवान कृष्ण के निष्काम कर्म के उपदेश का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि भगवान कृष्ण के जीवन और उपदेशों में एक सार्वभौमिक संदेश है। निष्काम कर्म का संदेश भगवान कृष्ण ने अपने संदेश में बिना फल की चिंता किए अपना कर्म करते रहने का उपदेश दिया है। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने अपने बधाई संदेश में कहा कि भगवान श्री कृष्ण द्वारा भगवत गीता में फल की चिंता किए बिना अपने कर्तव्यों का लगन के साथ निष्पादन करने का शाश्वत संदेश पूरी मानवता के लिए प्रेरणा का स्रोत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी इस मौके पर लोगों को बधाई दी है। और मुंबई समेत कई जगहों पर आज मटकी फोड़ प्रतियोगिताओं का आयोजन किया गया। इस मौके पर गोविंदाओं ने दही हांडी फोड़ी। सीधी तस्वीरें आप देख रहे हैं, लोग जो हैं भक्ति के सागर में डूबे हुए हैं। श्री कृष्ण जन्माष्टमी ये पावन पर्व जो कि हर्षोल्लास के साथ पूरे देश में मनाया जा रहा है। मुंबई में खास तौर पर गोविंदाएं जो कि मटकी फोड़ने का कार्यक्रम इस दिन करते हैं। लोग अपने घरों से निकले हुए हैं, बाजारों में रौनक है, मंदिरों में लोगों का तांता लगा हुआ है श्री कृष्ण के दर्शन के लिए। और ये नेपाल की तस्वीरें हैं जहां पर श्री कृष्ण जन्माष्टमी मनाई जा रही है। आप देख सकते हैं कतारबद्ध लोग जो कि वहां पर मंदिरों की ओर रुख कर रहे हैं कृष्ण के दर्शन के लिए इस पावन पर्व के मौके पर।
और दिल्ली के बिरला मंदिर में जन्माष्टमी का त्योहार बड़े ही धूमधाम से मनाया जा रहा है। बिरला मंदिर में दिल्ली के कोने-कोने से श्रद्धालु इस त्योहार में हिस्सा लेने आए हैं।
कतारों में दिख रहे ये श्रद्धालु बिरला मंदिर में भगवान श्री कृष्ण के दर्शन के लिए अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं। बारिश के बावजूद भी कृष्ण भक्तों का यहाँ तांता लगा हुआ है। हर साल की तरह इस साल भी जन्माष्टमी का त्योहार धूमधाम से मनाया जा रहा है। लोगों का कहना है कि यहाँ आने से मन को शांति मिलती है।
आज का जो शुभ पर्व है वो सबके लिए बहुत मायने रखता है। कृष्ण जी का आज के दिन जन्म हुआ था, वो हम लोगों के लिए एक धार्मिक रूप से भी नहीं, हमारे लिए श्रद्धा श्रद्धा और भक्ति का एक स्वरूप है, जिसमें हमें आस्था रख, रखनी चाहिए और भगवान पे भरोसा रखना चाहिए हर तरीके से कि वो हमारे साथ हैं।
मंदिर के पुजारी भी जन्माष्टमी को खास दिन बताते हैं। वहीं विदेश से आए कृष्ण भक्त भी कन्हैया के दर्शन करने में पीछे नहीं हैं।
आज के दिन साक्षात मैं ये मानता हूँ कि वो हमारे बीच में हैं, अवतरित हैं और वो जनमानस में आकर के इन सभी की समस्याओं का समाधान करें और पुनः एक बार इस धर्मधरा को पापों और अत्याचारों से मुक्त कराएँ।
Uh, I'd like to pay my respect to Krishna for his birthday, um, and this is the best way I thought we could do it by coming here and actually doing it. And a beautiful country it is as well.
We have enjoyed your lovely country and we are looking forward to paying our respects
To pay respect to Shri Krishna.
to Saint Christian.
इस मौके पर एक तरफ जहाँ सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं, वहीं साफ सफाई का भी ख्याल रखा गया है।
यहाँ पे साफ सफाई हमने दो दिन से लगातार बहुत अच्छी क्लीनिंग कर रहे हैं, फोगिंग करा रखा, कोई ब्रीडिंग नहीं, कोई मच्छर नहीं, सारा एरिया बिल्कुल क्लीन है। यहाँ पे कोई ऐसी दिक्कत नहीं है, किसी किसी भी यात्री को, टूरिस्ट को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी यहाँ।
दिल्ली पुलिस ने मंदिर के मुख्य द्वार पर पुलिस बूथ बनाया है। किसी प्रकार की सहायता के लिए श्रद्धालु पुलिस बूथ में संपर्क कर सकते हैं। वहीं सुरक्षा में किसी प्रकार की चूक न हो, इसके लिए अर्धसैनिक बलों को भी तैनात किया गया है। सीसीटीवी कैमरों की पर्याप्त व्यवस्था के अलावा स्थानीय पुलिस को असामाजिक तत्वों पर नजर रखने के निर्देश दिए गए हैं।
मनुष्य एक जन्म में एक ही किरदार निभाता है, लेकिन योगेश्वर कृष्ण ने एक ही जन्म में हजारों किरदार निभाकर इंसानियत को जो पैगाम दिया है, उसकी मिसाल आज भी श्रीमद् भागवत गीता के श्लोकों में दर्ज है। यही वजह है कि जन्माष्टमी सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि विदेशों में बसे भारतीय भी पूरी आस्था और उल्लास के साथ मनाते हैं। कैमरामैन अरविंद के साथ मोहम्मद फातेह टीपू, Rajya Sabha TV, दिल्ली।
और इसी के साथ इस बुलेटिन में मेरे साथ इतना ही, लेकिन आप देखते रहिए Rajya Sabha TV. नमस्कार।